हमारा आज का topic है under eyes, basically under eyes या eyes के around जो area जो skin होती है वो हमारे बाकी face की skin और बाकी body की skin से बहुत different होती है कैसे different होती है, because ये skin जो है, ये 3 times comparatively 3 times पतली होती है, थिन होती है as compared to rest of our facial skin, यानि के हमारे face की skin से 3 times ये skin पतली होती है क्योंकि ये ज्यादा पतली होती है, तो इसके issues भी different होते है और जल्दी भी होते है comparatively party skin के ने सब ठीक है अच्छा इसमें आज की topic में हमने दोनों चीज़े कवर कर ली है जी हाँ, हम इसमें जो darkness है वो भी कवर करेंगे और उसके साथ साथ जो anti-aging या जो aging से related हमारी eyes के around skin के उपर होता है उसको कैसे correct करना है, उससे बचना कैसे है, वो सब कुछ हम साथ ही इसमें cover करेंगे ठीके जी, अच्छा सबसे पहले हम आज आते हैं कि ज्यादा तर हमारे पास जो patients आते हैं और वो young भी होते हैं, उनमें जो top पे एक issue होता है, वो होता है dark circles का जी हाँ, dark circles का issue जो है वो बहुत ज्यादा common है, age related नहीं है और heavy और आजकल तो भी कुछ ज्यादा ही हो गया है, the reason being कि जो लोग मतलब जैसे हमने 2 साल घर के अंदर गुजारे हैं COVID में और वो lockdowns चलते रहें, फिर हम घरों में रहते रहें, उसमें gadgets का use बहुत ज्यादा हो गया gadgets मतलब आपके tablets हैं, आपके mobile phones हैं, आपके laptops हैं, आपके iPads हैं, यह चीजों का इतना ज्यादा use हो गया कि जिसकी वच्छा से और पर हमारी routines disturbed होगी, हमारे पर हमें काम पे नहीं जाना होता था, सुभा या बच्चों ने school college नहीं जाना होता था स्टुडेंट्स बिचारे जो है वो घर के अंदर रह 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 थे और घर से ही पढ़ रह थे तो रात को या अपने लेजर टाइम अपने फ्री टाइम में भी वो गाजट्स यूज कर रहे थे और सुभा के टाइम जो अपनी क्लासे ले रहे थे वो भी उनलाइन लेनी थी तो उसका मतलब है गाजट्स के बगए तो पॉसिबल नहीं है तो वो भी गाजट्स के थ्रू ही हो था अब ये जो इशू था इसकी वज़ा से देखा गया कि अब आजाते हैं कि इसके लिए हमने देखना क्या होता है सबसे पहले होता है कि जब प्लाग सबस्क्राइब होना शुरू होते हैं तो लोग घर के अंदर पुछ से अपनी रूटीन को चेक करते हैं अपनी लगाने वारी चीजे जो कि एक दिली रूटीन की चीज होती है कि आपने मौइस्टराइज करना है या आप कोई और से रफ लगाते है अपने फेस पे या आइस के राउंड आप लगा रहे होते हैं तो आप सबसे पहले उसको चेक करते हैं और इसमें क्या है या इसका करना है और इसको चेंज करने की सब्सक्राइब तो नहीं है तो वर्चूद उनको लगता है कि हमारे dark circles रहे हैं, वो बेतर नहीं हो रहे हैं, ठीक नहीं हो रहे हैं, तो फिर वो doctors के पास आते हैं, अब जब आप doctor के पास आएंगे, तो doctor ने basically आपकी skin का analysis करना होता है, analyze करना, examine करना skin को बहुत जोरी है, sometimes कुछ रोगों में यह होता है, कि उन पाकी face skin skin, लेकिन कुछ लोगों की face skin methane होती है, उन लोगों की eyes around skin होती है, वो और ही जादा पतली होती है, वो इतनी पतली होती है, कि उसके अंदर से blood vessels आ हो नजर आ रहे होते हैं, और blood vessels का पना color है, जैसे veins का, ब्लू color है, blueish new आना शुरी हो जाता है, दूर से देखके वो उसका भी हुआ रहा हुता है अब चब यह वाले शेप्स आरहे होते हैं तो दूर से देखने में एक इलूजन क्रियेट होता है और वो इलूजन क्रियेट होता है कि बहुत ज्यादा डार्क आईज हैं ठीक है अच्छा इस तरह के जो पेशिंट होते हैं उनकी स्किन को यानिक इसमें उसको मूव कराती है और उसकी वज़ा से आपको जो शेड आरहा होता है एक इलूजन क्रियेट हो रहा होता है वो बहतर लगना शुरू जाता है पिर एक और इस तरह से आईज होती है अनालिसिस पर हम यह देखते हैं कि पेशिंट की आईज कैसी है कैसी है तो हमें आप ही जादा डार्क कलर नजर आ रहा है ऐसे लोगों में फिलर को यूज करना बहुत अच्छा रहता है क्योंकि जब हम फिलर यूज करते हैं और उस हैलो को फिल कर देते हैं फिलर नुचे भी लगता है और सम्टाइम्स हम दे यहां पे भी लगाना होता है ताकि आए जो इस बुच्छ कर मांशू वो सिर्फ और सिर्फ ब्राउन कलर की इस कलरीशन या पिंटेशन ही होते है रही है आसे लोगों भी हम डिफर्न तरह के स्टथदा बारा शूज कर आते है। इस कर वाते है जो बेसिक हो चीस इसको कुछ उस-टिस. उसके अंदर आज ऑसाथा है ब लुटा थायवान भी यहां पे सेफ होता है वो भी हम अराउंड आइस जो है वो यूज करवाते हैं ठीके ची तो यह तो हो गया हमारे पास कि अगर आपकी डार्क सर्कल्स है तो आपने क्या करना है अब मैं आपको कुछ डार्क सर्कल्स के हावारे से होम रमेडीस पता रही ह उसमें आपने पिलिकुल फ्यू ड्रॉप्स यानि के हमें थिक पेस्ट बनानी है हमें पानी की तरह उसकी रनी कंसिस्टेंसी नी करनी है तो आपने उसकी थिक पेस्ट बनानी है आप इतना पाउडर लेंगे उसी के हिसाब से आपने देखके उसके अंदर फ्यू ड्रॉप उसको जो हो at least 15 to 20 minutes के लिए छोड़े उसके बाद आप में गरम हलका नीम गरम पानी लेके कॉटन को इसके निदिब करके उसके तुम उतारना है रगर रगर के आपने बिल्कुल नहीं उतारना क्योंकि अगर आप रैसे करेंगे तो आपकी आइस की स्किन जो है वह बहुत ज् नहीं चीज यह वह है खीरे का जूस कीरे का जूस कि अदर कोई इरिटेशन कास करने वाह की चीज नहीं होती है प्लस उसके अंडरवाइटीमिन ए बहुत ज्यादा होता है और यह यह थार्प करता है आप आपकी यह जो डग से कंपकरने अपकी आईस को फ्रेशन अपकरने और ग्रेट करने के बाद उसका पानी चाहने अब आपके पास एक फ्रेश और प्यूर क्यूकंबर का वाटर या जून स्टो भी आप कहना चाहते हैं वो आगया क्या है कि आपने करने काटन को इसमें डिप करना है और उसकेब आप नहाप लगा दिगे अच्छी चरहा लगाले और इसको लगा रहने तें आदे गांटे के लिए लगैने लगे घँल और यंदी रहने तीकरे अपने को Figlet लिए रहनी कॉछा पानी में में इसप्रे क बहुत अच्छी रदीज के लिए बहुत सिंपल है जासे आप पानी गरम करते हैं उसके अंदर ग्रीन टी डाल देते हैं फ्रेश ग्रीन टी बनाएं और फिर उसको थोड़ा सा निकाल ले और अधंडा कर ले और उसके अंदर कॉटन जो है वो डिप करके और उसको लगा देन है और इसको लगा रेने दे और तक्रीम जो है वो आदे के लिए लगा रेने दे और पर इसको हलके नीम दरम पानी से आप उतारते हैं ठीक है अच्छा आपको मैं थोड़ा से नी बताना चाहती हूं कि मूव्मेंट क्या होनी चाहिए जिसके थू आप कोई भी चीज लगा और रएंड है उसको आपने इस तरह से लगा है आउट और रांड ठीक है आउट जो लगा को लगाइंगे आँक के अंदर जानी क लिए लिए झाएकोई बेता जेश्क रिए और भी चीज ने आपने एस तरा से उट्टी घ्ली ada कम प्रेशर हो ता उता है तो एक को लिन्स स तब भी आपने यही तरीका रखना है कि छोटी उनली के ओपर जो भी लिया वो लिया और उसके बाद उसको आउट और राउंड किया ऐसे ऐसे भी आप लगा सकते हैं जैसे कोई सरम लगाना है वो आप इस तरह से भी लगा सकते हैं ठीक है अच्छा अब मैं आपको बताती कि हमारे पास चीजे क्या-क्या हैं जैसे मैं आपको बताया कि सबसे पहले तो वाइटमिन C जो है वो इसके लिए बहुत अच्छी रहती है तो वाइटमिन C जो है यह वाइटमिन C का सरम मैं आपको दिखा रही हूँ इस सरम is very nice because यह जो है यह और बेस्ट है और ज्यादा लोगों को लगता है क्योंकि इसके यहां से ड्राइवी हो जाती है अरांड आइस तो यह दोनों चीजें काम बैक करेंगा ठीक है उसके बाद मैं आपको दो कंसिस्टेंसी के अंदर वाइटमिन C लिखा रहें ठीक है यह 5% है और यह जो है यह 15% है हम ऐसे भी कर सकते हैं कि हाँ 5% है यहाँ लोगों के से शुरू करें और हाइप पोचेंसी पे जाएं आज एसे भी कर सकते हैं कि हाइप पोचेंसी पे जाएं श्टार करें और लोगों को सुको करें ठीके अच्छा उसके बाद यह मैं आपको वाइटमिन के की क्रीम निखा रही हूँ यह बहुत काम की चीज है क्योंकि जैसे मैं आपको बताया कि जिन लोगों की स्केल बहुत ज्यादा पतली होती है उसके अदर से वैसल्स नजर आरे होते हैं और उन वैसल्स का हुझ ज उसके लिए कोलेजिन का सरम है कोलेजिन लास्टन जो है वो हमारी स्किन का सिमेंट है ठीक है स्किन की जो में आप समझे जो में फैक्टर्स जो किस्किन बनाते है वो यह ही है तो यह बहुत ज्यादा है इसको लगाना बहुत ज्यादा है और वो बहुत अच्छा रहता है कि आप इसको यूज कराएं उन लोगों को जिनकी स्किन बहुत ज्यादा थिर्म होती है अराउंड आइस, ठीक है, अब मैं आपको दिखाने लेगी हूँ दो गुटा थाइवान की क्लिंस, वह मैं इसके दिखा रही हूँ कि जिन लोगों की प्रॉपर ब्राउन की डिस्कलरेश या पिग्मेंटिशन होती है उनको आप दूटा थायान की लिए, अराउंड आइस थीक है, अ। यह दोनों सेफ हैं यह प्रॉपर इस थाहां के नाम से है, यह श्याक डाउन इसकित रहाई की अशरों के वहां थाइड्यायों है एजिए अपर आउंड आइस, आपकेटे हा बहुत जादा होते हैं इसलिए जब पेशेंट हमारे पास आता है तो हम उसके कुछ रिक्वाइड ब्लाद टेस्स भी कराते हैं जिसमें टॉप के उपर आता है हीमोग्लोबिन नबर नबर पे आजाए का हीमोग्लोबिन नबर तू पे आजाए का वाइटमिन बी के लेवल्स पे आता है वाइटमिन दी जैसे आपको बता है कि हमारी बॉडी की इम्मुनिटी को अच्छा करता है हमारी बॉडी की इम्मुनिटी और रिसिस्टंस उसका बेतर होगा तो डेफिनेटलि अमारे जो डार्क सरक्ल्स हैं वो बेतर रह सेकेगी कि जिस मेडिसन की लिए जिस स आपने लेटी कर लिया, जो हमें खाने की जुरूरत की है, जो टेस्ट कराने ते वो भी करा लिये, जो हमें लगाने के लिए देना था, अब नहीं ठीक हो रहा है, अगर ठीक नहीं हो रहा है, तो पर हम क्या करते हैं, जो सबसे सबसे बेसलाइन आप समझ लेएं या सबसे इनिशन चीज हम करते हैं, या सरम इंफूशन, जब आप कोई चीज दगाते हैं, तो उसकी एब्सॉप्शन एक हद तक हो सकती है, 100% अब्सॉप्शन उसकी नहीं हो पाती है, लेकिन जब हम इंफूशन देते हैं, मेडिसन की, तो प्रॉपर पिग्मेंटेड ब्राउन कलर की डिसकलरेशन होती है, उन में हम यह भी चाहते हैं, कि जो डेट लेयर अफ स्किन है, वो उतरे, वो हट जाए, जिस वकद वो उतरती है, तो एप्लिकेशन की अब्सॉप्शन भी अच्छी होती है, और यह मैठोड इसल्फ भी आ आप देखेंगे, कि एक बहुत अच्छा और फ्रेश लोग और फ्रेश आपकी स्किन को जो है वो एक क्या कहते हैं लोग मिलेगा, और वो इसलिए आता है कि आपको फ्रेश ओक्सिजन दी जारी होती है, ठीक है, यह बहुत ज़ूरी है, बहुत अच्छा मैठिट रहता है, एसे लोगों के लिए चिन की और ओर और ओर ती आइस अच्छा, जो है वो ब्राउन कलर की दिसकलरेशन है, ठीक है? उसके बाद आचाहता है कि हम क्योंके साथ-साथ एजिन की बात कर रहे हैं, एजिन आराउंड थी स्किन ठीक है, अच्छा की आउन्ड प्रेश आउन तो क यह जो है obviously इसके अंधर जो है वो रिंकल्स पढ़ने का चांस भी होता है fine lines पो होती है जो कि बिल्कुल आपने एक करिंकल जिपा और को नजर आज़ाएं और जो रिंकल्स होते हैं वो आपको पढ़ रहे होते हैं कि आप भस रहे हैं खा रहे हैं तो साथ में आपको रिंकल पढ़ रहे हैं इन सब चीदों से अगर हम बचना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत जुरूरी होता है कि ताइमली आप एंटाइ एजिंग आई प्रिंस्टों हैं वो लगाना शुरू करते हैं अब मैं आपको दिखाने लगी हूँ एक ये एज करेक्टर आई सिरम ये जो सिरम है ये चार चीदों के लिए काम करता है ठीक है इसके अंदर फाइन लाइन्स हैं रिंकल्स हैं डार्क करते हैं और मेंटनेंस के लिए भी आप इसको यूज करवा सकते हैं ठीक है अचा जी उसके बाद मैं आपको दिखा रहे हूं कि स्के जो है वो पत्ली भी होती है और एज पटाइम के साथ जो है धलकना शुरू हो जाती है तो हम टाइटनिंग जाते हैं अब जो मैं आपको यह खारे हूं पूरा एक उघस थाट न करती है यह एक जो है किस्किलि भी टाइटनेंग करती है यह अपकी शकिन को मेंटें करने में बहुत सबह एल्प करेंगी सीधिर में दलकcha निए आपके टिक है तो यह खारा है एक जो हरे हैं तो एभा जाते हैं कि जो यह बहुत जबर्दस्त रहती है और यह हम यूज करवा सकते हैं as a maintenance fee और as a treatment fee लेकिन याद रखें कि जिस वकर आपको wrinkles पढ़ चुके हैं और फिर आप डॉक्टर के पास आएंगे तो फिर चीजें नगा के हम उसको डिले नी कर सकते यह चीजें लगा के उसको नहीं कर सकते हैं फिर उसकी correction जो है वो definitely किसी ना किसी procedure के फूर भी करने पड़ती है अब हम आज आते हैं कि procedures क्या क्या होते हैं इस जगह के उपर सबसे बड़ी चीज को यह हो रही होती है कि ज्यादा तर लोग जो होते हैं यह बहुत कॉमन ही देखा गया है कि पफी आइस बहुत रहना शुरू हो जाते ही ठीक है यह मोटे मोटे जो है वो पफ्स बने वे होते हैं आई के नीचे और वो रहते हैं हर वकत यह एज-related होते हैं और इसको खतम करने के लिए डी-puff करने के लिए injections होते हैं जब आप इसको डी-puff करते हैं तो आप देखेंगे कि पुरे का पुरा लुखी चेंज हो जाएगा और वो जो पफी आइस हमें बुरी लग रही होते हैं वो कबर हो जाएगा और यह एक ही आपने इसके sessions लेके खतम कराना होता है और यह दुबारा नहीं होती और इसकी आपको maintenance नहीं करने पड़ती है फिर हम आजाते हैं कि और क्या चीज होती है then it's mesotherapy mesotherapy जो है इस तरह से अच्छी रहती है कि आप hyaluronic acid जो है वो inject कर सकते हैं आइस के अराउंड यहां तक और इस पी यूस करते हैं वो जो आपकी lax या loose skin होती है या उसके इलावा fine lines होती है उनको खतम करते हैं क्योंकि जब फ्रेट्स लिगाते हैं तो naturally collagen elastin boost होती है उसे आपको बहुत पड़त पड़ेगा उसके पाद हम आचाते हैं और क्या चीज हम करते हैं obviously fillers तो आप सबने उसका नाम सुना होगा और fillers हम use करते हैं किसलिए कि हम चाहते हैं कि अगर यहां पर depth है आँके अंदर कुदहस कहीं है उसको हम cover कर लें और उसके साथ साथ सम्टाइम्स ही होता है कि कुछ ज्यादा dry parched skin होती है कुछ लोगों की नासे और पतली ही बहुत होती है तो उसमें fillers जो करेंगे तो हम आपको application से ही start कराएंगे लेकिन अगर applications यूज करने के बावजूद या supplements यूज करने के बावजूद जो है वहमें फाइक नहीं पड़ता तो फे obviously हम clinical based procedures उनकी तरह चा सकते है